नमस्कार दर्शकों जैस्टी कृष्णा स्वागत है आपका हमारे चैनल वी यार एश्रोलोजी में दर्शकों नया साल दोहजार जोईस आने वाला है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मेस रासी वालों के विवा के योग कब बनेंगे देखे दर्शकों किसी भी जातक या जातिका के विवा के बारे में जानने के लिए हमें कुंडली में सब्तमभाव की स्थिति को देखना होता है सब्तम्भाव के मालिक जो भी बनते हैं उसकी दसा या अंतर दसा जब भी आती है तब वेक्ति के विवा होने की संभावनाय बढ़ जाती है अब देखी आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि गूरू का ट्रांजिट गूरू का वोचर आपके विवा के लिए कैसे मदद करेगा और कब आपके विवा के योग बनेंगे देखे दर्शकों अभी मेस रासी में ही गूरू का वोचर चल रहा है जो कि 30 अपरेल तक मेस रासी में ही रहेंगे हाला कि यहाँ पर राभू के साथ गूरू की यूति थी जो कि चांडाल दोस बना हुआ था पिछले काफी समय से इस कारण आपके बनते रिस्ते विगड़े हैं कई बार सगाईयां होकर भी तूटी होंगे ऐसी इस्तिती बन जाती है क्योंकि चांडाल योग में विवा होना इतना संभव नहीं हो पाता परन्तु अब 30 अक्टूबर को चांडाल दोस से आपके रासी को मुक्ती मिल चुकी है इस कारण अब आपके विवा की संभावना है काफी ज़्यादा बढ़ने वाली है विवा के योग बनने वाले हैं देखिए दर्शकों अभी से लेकर आपके विवा के योग बन चुके हैं और ये 30 अप्रेल तक प्रभावी रहेंगे यानि एक मई को गुरू का गोचर व्रिशब रासी में सुरूफ हो जाएगा गुरू रासी बदल लेंगे और व्रिशब रासी में चले जाएगे तब देखिए आपके विवा की वहाँ पर संभावनाएं कब जोड हो जाएगी परन तो अब से लेकर मान के जब ये 30 अप्रेल तक विवा की संभावनाएं बहुत प्रभल हैं अगर आपकी कुंडली में भी एक बार आप दर्शायन देख लीजिए अगर सब्तम भाव के मालिक की दर्शा चल रही है या फिर अंतर दर्शा चल रही है तो निश्चित तोर पर विवा की संभावनाएं काफी प्रभल हैं एक बात ये भी है दर्शकों देखिए दिसंबर में आपके लिए शुक्र सब्तमेस बनते हैं वो आपके सब्तम भाव कोई प्रभावी होने वाले हैं क्योंकि तुलारासी में शुक्र का गोचत रहेगा गुरू का प्रभाव भी सब्तम भाव पर रहेगा यानि दिसंबर 2023 23 में भी विवा की संभावनाई काफी प्रबर्ध है आपको प्रयास करने चाहिए दर्शकों खास करके 30 अप्रेल तक आपकी विवा होने की प्रबल संभावनाई है आप प्रयास करेंगे तो बहुत अच्छा रिस्ता मिल जाएगा और विवा होने की ज़्यादा संभावना ही बनी हुई है यानि कुल मिला कर ये 5-6 महीने आपके विवा के लिए बहुत ज़्यादा मजबूत इस्तिती बना रहे हैं आपको प्रयास करना चाहिए मैस रासी वालों का विवा संपन हो जाएगा इसके बाद दर्शकुन देखिए मई के महीने में गुरू आपकी रासी से दितिय भाव यानि कुटूंग भाव में चले जाएंगे व्रेशब रासी में जाएंगे वहाँ पर थोड़ी संपन हो जाएगी क्योंकि गुरू का प्रवाव फिर सब्तम बाव पर नहीं रहेगा इसलिए आपको 2014 के सुरुवाती समय में ही प्रयास जादा करने चाहिए वहाँ पर संबावनाई जादा बनी हुई है आपके लिए तो ये 4-5 महीने बहुत जादा अच्छी स्थिति बना रहे हैं अगर आप प्रयास करेंगे तो अच्छा रिस्ता भी हो जाएगा और विवा भी हो जाएगा इसके साथ दर्शकों देखिए आपके सब्तमें शुक्र है आपके विवा में विलंग हो रहा है दिक्कतें आ रही है तो शुक्र के बीच मंत्रों का जाब करिए आप साथ में देखिए आपको गुरुवार का व्रत भी कर लेना चाहिए क्योंकि ब्रहस्पती देव का अगर व्रत करेंगे तो विवा के संबावनाएं काफी ज़्यादा प्रबंद हो जाती है तो निश्चित मानिए दोहजार चोईस के सुरुवाति में में ही आपके विवा के संबावनाएं मजबूत हैं अप्रेल तक ज्यादा संबावनाएं हैं उसके बाद कमजोर हो जाएंगी इस बात का ख्याल रखिएगा दोहजार चोईस में आपका विवा संबन हो जाएगा अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो कृपया वीडियो को लाइक करिए अमारे चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्स्क्राइब कीजिए और अगर हमसे विर्तिकत तोर पर अपनी कुंड़ी दिखाना चाहते हैं हमसे बरामर्स लेना चाहते हैं तो हमारे नमरों पर संबल करके अपोइंटमेंट ले सकते हैं धन्यवाद जैसिश कृष्णा